हेलो दोस्तों, आज हम नेक्स्ट आगे से क्वेश्चन करेंगे टेंथ के बाद से, मोर अमेजिंग टेक्निक से, और उसके अच्छे अच्छे कंसेप्ट भी सीखेंगे। जैसा कि क्वेश्चन नंबर टेन तक हम लोग लास्ट लेक्चर में कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ आपका जो है, we use alloy for making standard resistors because they are. बच्चे हम एलॉय को क्यों, मतलब कैसा एलॉय हम लोग, क्वेश्चन ये कह रहा है, ध्यान से समझेंगे कि कैसा एलॉय हम लोगों को यूज करना पड़ेगा स्टैंडर्ड रेजिस्टर बनाने के लिए। मित्रों देखो, हमें एक ऐसा मान लीजिए एक हमें रेजिस्टेंस की रिक्वायरमेंट है, ध्यान से समझेंगे तो we need to have a resistor. अब बच्चे रेजिस्टेंस के लिए खास बात क्या चाहिए कि टेम्परेचर के बदलने से ज़्यादा उसमें बदलाव ना आए, मतलब टेम्परेचर से इफेक्ट, ऑब्वियसली बेटा ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि टेम्परेचर से इफेक्ट ना पड़े, लेकिन टेम्परेचर के बढ़ने या घटने से, टेम्परेचर के बढ़ने या घटने से रेजिस्टेंस की वैल्यू पे ज़्यादा फर्क ना पड़े, मतलब टेम्परेचर के हिसाब से थोड़ा सा टेम्परेचर पे कम डिपेंडेंट हो। और दूसरी बात क्या चाहिए कि बहुत ज़्यादा, देखो रेजिस्टेंस का जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है R is equal to rho L by A होता है। बच्चों अगर हमें मान लो रो अगर हम कम लेते हैं तो लेंथ बहुत बड़ा रजिस्टर लेना पड़ेगा एक कॉन्स्ट, एक वैल्यू रेजिस्टेंस की पाने के लिए। मान लो बेटा एरिया हमने वन मान ली और रेजिस्टेंस हमें टेन ओम की रिक्वायरमेंट है, और मान लो हमने टू ओम मतलब रेजिस्टिविटी की वैल्यू हमने टू ले ली। बच्चों अगर रेजिस्टिविटी की टू ले ली वैल्यू तो हमें पाँच मीटर लेना पड़ेगा लेंथ का। लेकिन यस बच्चों, अगर हम लोग रेजिस्टिविटी ही टेन ले लें, मतलब हाई रेजिस्टिविटी का मटेरियल ले लें, तो हमारा एक मीटर की लेंथ के वायर में ही हमारा रेजिस्टेंस सफिशिएंट होगा। तो हमारे को रिक्वायरमेंट क्या होगी, छोटा रेजिस्टेंस की लेंथ जनरली हम लोग क्या चाहेंगे, एक छोटे से वायर से हमारा रेजिस्टेंस का काम बने, तो हम लोग चाहते हैं कि टेम्परेचर के बढ़ने या घटने से ज़्यादा फर्क ना पड़े, मतलब लो टेम्परेचर कोफिशिएंट रहे। जी हाँ बच्चों, low temperature coefficient of resistivity रहे, मतलब टेम्परेचर के बढ़ने और घटने से ज़्यादा फर्क ना पड़े। दूसरी बात हमें क्या चाहिए, दूसरी बात हमें चाहिए कि उसकी जो रेजिस्टिविटी है वो बहुत हाई रहे। यस बच्चों, resistivity should be very high. तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, हमारा option A will be correct. Yes बच्चों, हाई टेम्परेचर रेजिस्टिविटी से क्या हो जाएगा, टेम्परेचर के एकदम बढ़ने से रेजिस्टेंस बढ़ घट चेंज होने लग जाएगा, तो ये भी गलत हो जाएगा। लो टेम्परेचर और लो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस से क्या हो जाएगा, बहुत लंबा हो जाएगा, लेंथ बहुत ज़्यादा हो जाएगी अगर एक कांस्टेंट एरिया का आप लेते हैं तो। यस बच्चों, तो दूसरा भी नहीं, और तीसरा ऑब्वियसली बेटा ऐसे ही नहीं पॉसिबल है। तो हमारा टेम्परेचर के ऊपर कम डिपेंडेंट होना चाहिए, इसलिए लो टेम्परेचर कोफिशिएंट होना चाहिए, और छोटे से वायर की लेंथ से ही हमारा सारा काम बन जाए, इसलिए हाई स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होना चाहिए। चलेंगे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, that is question number eleventh. Question number eleventh क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ के बाद हमारा question number twelfth, sorry question number twelfth क्या कह रहा है, constant voltage is applied between two ends of the uniform metallic wire.
A heat H is produced. जी हाँ बच्चों, if another wire of same material, same material का मतलब रो सेम होता है बच्चों, ध्यान रखेंगे, सेम मटेरियल का मतलब रो सेम होगा, double the radius twice the length as compare to this one. मतलब बेटा पहले मान लो उसका रेडियस जो थी, सॉरी पहले उसकी जो रेडियस थी मित्रों हम मान लेते हैं आर थी, तो उसकी अभी रेडियस क्या हो जाएगी, अभी उसकी जो रेडियस हो जाएगी वो हो जाएगी टू आर, ओके। और बेटा क्या हो जाएगा, दूसरी बात ट्वाइस द लेंथ, मतलब लेंथ भी हमारी क्या हो गई उसकी ट्वाइस हो गई, लेंथ हमारी हो गई टू एल। मतलब बच्चों अगर हम एरिया की बात करें तो एरिया होगी पाई आर स्क्वायर, तो पहले केस में अगर एरिया ए रही होगी तो अभी एरिया कितनी हो जाएगी, A dash will become 4 times of A, क्योंकि आर की वैल्यू आप टू आर पुट करेंगे तो 4 टाइम्स ए हो जाएगा और लेंथ ये दे रखा है। सर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि बेटा देखो हमें हीट बताना है, दोनों में क्या चीज कांस्टेंट है मित्रों, दोनों केसेस में हमें गिवन है कि वोल्टेज सेम है, वोल्टेज सेम है क्योंकि पैरेलल में लगाया गया है, तो हीट का फॉर्मूला अगर वोल्टेज कांस्टेंट रहे तो बेटा V square by R into T होता है। अब क्वेश्चन ने हीट कंपेयर करने को बोला है, हम लोग क्या कर रहे हैं, H one by H two is equal to V one square upon R one into, नीचे लिखेंगे V two square upon R two. देखो बच्चों we one और we to same है, दोनों में सेम वोल्टेज अप्लाई किया गया है, बात यहाँ पे सारी रेजिस्टेंस की है। सर आर वन हो जाएगी rho L one upon, sorry ऊपर are to है तो rho L two by A two, नीचे हो जाएगी बच्चों rho L one by A one. Yes material same है तो रो से रो छमा छमा हो जाएगा आपका, एल टू हो जाएगा ए वन और एल वन हो जाएगा A two. L two by L one length क्या होगी बेटे, L two by L one अभी ट्वाइस लेंथ है पहले से, एरिया पहले की ए है तो दूसरे की फोर ए हो जाएगी, ए से ए कैंसिल, दिस से दिस कैंसिल, तो हमारा जो फॉर्मूला आ गया H one by H two का वो क्या आ गया मित्रों, one, uh, two is to two cancel हो गया, तो H one by H two का जो फॉर्मूला आ गया दोस्तों वो आ गया one by two. H one की वैल्यू क्वेश्चन ने एच दे रखी है तो एच टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एच टू की वैल्यू हो जाएगी ट्वाइस ऑफ एच, तो हमारा आंसर हो जाएगा twice of H, that is option C will be correct in this case. I hope आपको ये बातें समझ में क्रिस्टल क्लियर आ रही होंगी। मैं सारी बातें बेटा एक्स वाई जेड जो भी लिंक्ड हैं क्वेश्चन से आगे पीछे की बातें वो सारी मैं आपको इलस्ट्रेट करने की, एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the potential difference V is applied across the conductor is increased to 2V, मतलब बच्चों पहले पोटेंशियल डिफरेंस V था, आ, अभी 2V हो गया, यस अभी 2V हो गया। If temperature is constant drift velocity of the temperature constant होने का मतलब होता है बच्चों रिलैक्सेशन टाइम कांस्टेंट रहेगा और इलेक्ट्रॉन का मास वगैरह, temperature is always linked with relaxation time, average relaxation time. Drift velocity के बारे में पूछ रहा है बच्चों, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है minus E E, E small E is electron के पास charge, capital E is electric field, tau upon में M, E E tau by M होता है मित्रों। अगर आप बात को ध्यान से समझें तो E E tau by M होता है and electric field capital E is equal to होता है कितना, V by L क्या हो जाएगा, V by L हो जाएगा इंटू टू। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है टेम्परेचर कांस्टेंट है। अगर टेम्परेचर मित्रों कांस्टेंट है, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो हमारा टो पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेंथ पे कोई फर्क पड़ना नहीं है, ऑब्वियसली मटेरियल प्रॉपर्टी है ये, मतलब उस कंडक्टर की प्रॉपर्टी, इलेक्ट्रॉन के पास चार्ज कांस्टेंट रहेगा, मतलब सारा ड्रिफ्ट वेलोसिटी डिपेंडेंट हो जाएगी हमारे पोटेंशियल के ऊपर, वी के ऊपर। यस बच्चों, क्वेश्चन क्या कह रहा है, पोटेंशियल हमने डबल कर दिया है, तो बच्चे पहले वीडी था पोटेंशियल, अभी बोल देते हैं वीडी डैश था, सॉरी ड्रिफ्ट वेलोसिटी, पहले पोटेंशियल we था, अभी टू we हो गया, वी से वी छमछम हो जाएगा, VD dash is equal to twice of VD, मतलब नया जो पोटेंशियल आएगा मित्रों वो पुराने वाले का डबल होगा, सॉरी पोटेंशियल नहीं, ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो नहीं आएगी, सॉरी बच्चों, क्वेश्चन में बोला है ड्रिफ्ट वेलोसिटी, तो हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी की बात करेंगे। तो drift velocity of the free electron in the conductor will be double of the initial value, that is third option. I hope आपको समझ में आया होगा। इसमें शायद बेटा आंसर, अ, जो आंसर की जो मार्किंग स्कीम प्रोवाइड की गई है उसमें शायद सेकेंड आंसर दिया हुआ है गलती से, तो बच्चे मोस्ट, अ, मेरे हिसाब से एक्यूरेट आंसर इसका थ्री होगा। Just go through the standard books and everywhere, लेकिन बहुत फेमस है, बहुत आसान सा रिजल्ट है कि डबल हो जाएगा, क्योंकि पोटेंशियल के डबल होने से ड्रिफ्ट वेलोसिटी डबल हो जाती है, तो आप लोग कंफ्यूज ना हो जाएं, इसीलिए मैंने बता दिया कि शायद सैंपल पेपर की मार्किंग स्कीम में इसका आंसर सेकेंड आई गेस दिया हुआ है, लेकिन इसका आंसर ट्वाइस हो जाना है, डबल हो जाना है। That is option three will be correct in this case, that is double of the initial value. चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, दैट इज दिस वन। अच्छा, इसमें वैल्यूज बेटा आपको नहीं दिख रही होंगी तो मैं लिख दे रहा हूं। This is three ohm, this is six ohm, this is eight ohm and this is thirty ohm. पूछ रहा है ए और बी के बीच में, ये ए होगा ऑब्वियसली और ये वाला पॉइंट बी होगा। मित्रों देखो आपको कैसे सॉल्व करना है, देखो जो भी वायर सेम एक शॉर्ट सर्किट हो रखा हो, मतलब डायरेक्ट वायर से जुड़ा हो, उन सभी पॉइंट्स को आप जोड़ दो। देखो बच्चे ये वाला पॉइंट इससे जुड़ जाएगा और ये वाला पॉइंट ऑब्वियसली ए है, तो देखो अगर जब आप इसको जोड़ोगे तो देखो ध्यान से देखो तो सिक्स और ये सिक्स ओम और थ्री ओम, जब दोनों इन दोनों वायर्स को, जिसको मैं दोबारा, अ, रब कर दिखाता हूं आपको, इसको इससे जोड़ दोगे और ए वाला पॉइंट तो ऑब्वियसली जुड़ा हुआ है, तो एक ही तरफ से चलें तो आपको दिखेगा सिक्स ओम और थ्री ओम का रजिस्टर जो है मित्रों वो कैसे हो जाएगा, पैरेलल में हो जाएगा। और उसके सीरीज में देखो इस वा, ये, ये तो ये वाला और ये वाला तो हो गया पैरेलल में, फिर इन इस पॉइंट से जुड़ा हुआ है एट ओम, इसके सीरीज में एक आ रहा है एट ओम, यस बच्चों, और इन सबके, इन सबके पैरेलल में एक आ रहा है थर्टी ओम का। ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन टाइप का बन रहा है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऐसी कंडीशन हमारी बनेगी। चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं कि क्या आता है आंसर। बच्चों देखो सिक्स और थ्री पैरेलल में है, पैरेलल में हमारा रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है R one R two upon R one plus R two, that is six into three upon, uh, six plus three is nine, तो भैया हमारा हो जाएगा eighteen by nine, that is two.
इसका और इसका, इसका और इसका कॉम्बिनेशन जो आ जाएगा वो आ जाएगा टू। यस बच्चों, टू आ जाएगा अगर हम इसको सॉल्व। एंड देन आफ्टर क्या होगा बच्चों, ध्यान से अगर हम देखें तो ये हो जाएगा टू और इसके पैरेलल में, सॉरी ये दोनों पैरेलल में थे, इसके सीरीज में एट ओम है, तो इसके सीरीज में एट ओम हो जाएगा, आंसर हो जाएगा टेन ओम। क्या हो जाएगा answer, that will be ten ohm logically. और टेन ओम थर्टी के पैरेलल में है, टेन ओम किसके पैरेलल में है, थर्टी के पैरेलल में है, तो one by ten, one by thirty, जब हम इसका एलसीएम लेंगे मित्रों तो हमारा आएगा थर्टी और ये हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा four, one upon R. Yes बच्चों, ये दोनों, ये और ये पैरेलल में, और जो आंसर आएगा इसके सीरीज में, जो इसके सीरीज में आएगा मित्रों वो इसके अगेन पैरेलल में जोड़ेंगे तो हमारा हो जाएगा रिजल्टेंट आ जाएगा thirty by four. Thirty by four I guess साढ़े सात ओम होता है, seven point five ohm will be your accurately correct answer. थोड़ा अच्छा था क्वेश्चन ये, मुझे उम्मीद है आप सबको समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसको किया है। एक बार दोबारा देखेंगे तो आपको क्लियरली क्रिस्टल क्लियर समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है बच्चों मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी की यूनिट। बच्चों जो मैग्नेटिक फील्ड बी पढ़ते हो उसी की यूनिट होती है, जिसकी यूनिट आप जानते हो टेस्ला होती है। हाँ सर टेस्ला तो हमें पता है, लेकिन इसने टेस्ला तो दिया नहीं है, तो सर फिर कैसे निकालेंगे? बेटा देखो टेस्ला नहीं दे रखा, इसमें आप ध्यान से समझो तो फोर्स की यूनिट न्यूटन है, करंट है और लेंथ है, मतलब न्यूटन में है आंसर, एम्पेयर में है और मीटर में है, इन तीनों के फॉर्मेट में है, न्यूटन में है, एम्पेयर में है और आ, मीटर में है। अब देखो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, I L B sine theta. अब इससे कनेक्ट कर पाओगे कि बी हमें मिल गया, हाँ सर ये बात तो सही बोले। साइन थीटा बेटा एक नंबर होता है, इसका कोई यूनिट होगी नहीं। ओके नेक्स्ट है हमारा बी की यूनिट, बी की यूनिट क्या हो जाएगी, F upon I into L. F कितना है मित्रों, एफ हमारा यहाँ पे फोर्स है, फोर्स की यूनिट न्यूटन हो जाएगी, आई हो जाएगा एम्पेयर और लेंथ हो जाएगी मीटर, तो हो जाएगा newton into ampere inverse into metre inverse, newton into ampere inverse into metre inverse, that is option which one, newton ampere inverse metre inverse is option second is correct. Yes बच्चों second option will be correct. अब आपको बेटा देखो टेस्ला के फॉर्म में उसने क्वेश्चन ने दूसरे फॉर्म में पूछ लिया, तो आप देखो बेटा किसके फॉर्मेट में निकालना है हमें, तो I L B sine theta वाला फॉर्मूला अगर हमें नोन होगा तो हम लोग कैलकुलेट कर पाएंगे। चलेंगे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, ज्यादा इसमें दिमाग लगाना है ही नहीं कि भैया a coil of moving coil galvanometer would wound over a metal frame in order to. बच्चों क्या होता है कि जब, अ, मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन दे देता है तो उसको दोबारा वापस लाना पड़ता है, तो इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग। यस बच्चे, उसको, अ, जो हम, उसने इसके अंदर इफेक्ट प्रोड्यूस किया है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग बोलते हैं। तो मेटल फ्रेम के ऊपर इसीलिए, अ, उसको वाउंड किया जाता है क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग प्रोड्यूस कराने के लिए हमारा काम करता है। That is option fourth is correct in this case. Yes बच्चों, क्वेश्चन नंबर चलेंगे 17 की तरफ। यस बच्चों, जो ज़्यादा थ्योरेटिकल है बच्चों उसको मैं डायरेक्ट ले रहा हूँ, लेकिन बाकी सारे क्वेश्चंस के कंसेप्ट्स को मैं क्लियर करने की, क्रिस्टल क्लियर करने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है आप सबको समझ में आ रहा होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यस बच्चे, क्वेश्चन क्या कह रहा है, two wires of same length, अच्छी बात है, are shaped into the square of side A and circle of radius R. मतलब भैया एक वायर है जिसका लेंथ एल है, उसको हमने पहले स्क्वायर की फ्रेम, फ्रेम में कन्वर्ट किया, फिर उसी को हमने एक सर्कल के फ्रेम में कन्वर्ट किया। और वो पूछ रहा है the ratio of magnetic moment. बच्चों देखो, मैग्नेटिक मोमेंट जो होता है capital M, magnetic dipole moment भी बोलते हैं, मैग्नेटिक मोमेंट भी बोलते हैं, और वो होता है I into A. Sorry, this is exactly I into A. I is current and A is area. बच्चों देखो सेम एरिया, सेम करंट बोला है उसने, तो भैया हमें आई की तो टेंशन नहीं लेनी सर, एरिया की टेंशन तो लेनी पड़ेगी, बिल्कुल लेनी पड़ेगी। चलो देखते हैं बच्चों, तो अगर एक साइड एल लेंथ का वायर है, एक साइड अगर हम इस स्क्वायर की ए ले लें तो एल बराबर हो जाएगा फोर ए के। हाँ सर, तो ए, ए मतलब एक साइड की बात कर रहा हूँ, कैपिटल ए एरिया है, तो कंफ्यूज मत हो जाना। चलिए ये हो जाएगा एल बाई फोर, तो इसका एरिया क्या आएगा स्क्वायर का, स्क्वायर का एरिया आएगा, एरिया क्या होता है लेंथ इंटू ब्रेथ या ए स्क्वायर, एक साइड का स्क्वायर मतलब सर हो जाएगा एल स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन हो गया एरिया ऑफ स्क्वायर। चलिए दूसरा केस देखेंगे। यस बच्चों, that is equal to L is equal to two pi R, circle में टू पाई आर होगा जो लेंथ हो जाएगी। हाँ सर, तो लेंथ क्या हो जाएगी इसकी, जो रेडियस हो जाएगा वो एल बाई टू पाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एल बाई टू पाई हो जाएगा। मैंने कुछ नहीं किया, एक हमने एक स्क्वायर ले लिया और एक सर्कल ले लिया, और भैया हमने दोनों का एरिया निकालने की कोशिश की है। चलिए तो भैया अगर हम सर्कल की बात करेंगे तो सर हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, मतलब L square upon four pi square. Yes sir, मतलब एक पाई से पाई छमछम कर दूं, बिल्कुल कर दो, तो क्या हो जाएगा L square upon four pi हो जाएगा। अब बेटा हमने क्या पूछा है, M one by M two, M one by M two की बात कर रहे हैं हम लोग। M one by M two क्या हो जाएगा, A one by A two हो जाएगा। A one by A two का मतलब हो गया, पहले का हमने पहला कौन सा पार्ट लिया है, पहला क्वेश्चन ने बोला है स्क्वायर है, तो हम लिखेंगे क्या, that is L square by sixteen. दूसरा क्या हो जाएगा, L square by four pi. Sir L square से एल स्क्वायर छमछम हो गया, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा पाई बाई फोर। तो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट का जो रेशियो आएगा मित्रों वो आ जाएगा pi by four. That is option three will be accurately correct in this case. I hope आपको सारी बातें क्रिस्टल क्लियर समझ में आ रही होंगी मित्रों। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। A horizontal component of the earth's magnetic field at a place, मतलब B H is root, three times of V V, root three times of V V vertical component. Angle of dip, बच्चों angle of dip tan theta होता है, टैन डेल से भी रिप्रेजेंट करते हैं, टैन फाई से भी रिप्रेजेंट करते हैं, और ये होता है स्टैंडर्ड फॉर्मूला। देखो एक्चुअली आता कैसे है कि अगर आप मैग्नेटिक मेरिडियन में जाएं, अर्थ्स मैग्नेटिक फील्ड में जाएं, तो बेटा इसके दो, ये तो होता है B total magnetic field, yes, ये एंगल होता है del, del is known as angle of dip. इसके दो कंपोनेंट्स होते हैं, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बी एच जो होता है वो होता है V, sorry, V cos del, और ये वाला कंपोनेंट जो होता है वो होता है वी साइन डेल। तो हम लोग क्या करते हैं, वी, ये हमारा गिवन होता है वी वी। बच्चों अगर हम लोग ध्यान से देखें तो this is first equation and this is second equation. ये आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, बस रिवाइज करा रहा हूं बच्चों कि आपको याद रहे। मैं चाहूं तो डायरेक्ट कर सकता हूं, बट आप लोग अच्छे से कर लेंगे तो मेरे लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा, आपका रिजल्ट वगैरह अच्छा आएगा। चलिए खैर, तो यहाँ पे बेटा tan del is equal to क्या होता है, that is V V upon V H. हम लोग सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट इक्वेशन से मित्रों डिवाइड करने वाले हैं। चलिए तो बेटा हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए sir del tan del, V, V, V V को तो वी वी रहने दो, वी एच को हम लिख देते हैं root three V V, V V से वी वी छमछम हो गया, वन बाई रूट थ्री क्या होता है, डेल की वैल्यू आ जाएगी pi by six, that is thirty degree. मित्रों तो हमारा एटीन्थ क्वेश्चन का मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा, that is thirty degree, thirty degree is option first will be correct in this case. I hope सबको समझ में आ गया होगा। चलेंगे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। बच्चों हम इस चैनल पे अभी सैंपल पेपर सॉल्व करेंगे, फॉर्मूला पूरा रिवाइज करेंगे, फिर एवरी चैप्टर पे जितने भी चैप्टर आपके फर्स्ट टर्म में आने वाले हैं उसके ऊपर हम सारे चैप्टर्स के ऊपर तकरीबन 100 से 150 mcq करेंगे विद कंसेप्ट क्लेरिफिकेशन, कंसेप्ट के साथ साथ। मतलब आप अगर उनको भी ढंग से देख लेते हो 200-150 क्वेश्चंस को भी सीरीज वाइज 10-20 क्वेश्चन की मतलब एक सीरीज हर चैप्टर पे चलेगी, उनको भी अगर आप देख लेते हो तो obviously you will score good in your, uh, board exam, that is first term exam exactly. तो बच्चे हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। क्वेश्चन कह रहा है the small angle between magnetic axis, magnetic axis and geographical axis at a place is. बच्चों देखो मैग्नेटिक मेरिडियन, मेरिडियन का मतलब होता है the plane which is passing through the magnetic axis, और ज्योग्राफिकल मेरिडियन के बीच में एक स्मॉल एंगल होता है जिसको हम थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं और उसका नाम होता है magnetic declination. Yes, the angle between magnetic meridian and geographical meridian is known as magnetic declination या एंगल ऑफ डिक्लिनेशन भी बोलते हैं, तो इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा 4। मतलब बच्चों आप समझ सकते हो सैंपल पेपर में दो प्रॉब्लम है हमारे, अ, अर्थ मैग्नेटिज्म से, इसका मतलब ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, अर्थ मैग्नेटिज्म को आप अच्छे से करें। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 20 की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कहना चाहता है? क्वेश्चन कहना चाहता है two coils are placed close to each other, the mutual induction of the pair of depends upon. बच्चों देखो दो कॉइल्स की अगर हम बात करें तो बच्चे दो कॉइल्स अगर बहुत एक मतलब एक ही शीट पे या एक ही सॉफ्ट आयरन पे वाउंड होंगे, लपेटे गए होंगे, तो उनका मैक्सिमम होता है म्यूचुअल इंडक्शन। और मिनिमम कब होता है? जब वो परपेंडिकुलर होते हैं। और बच्चों एक ही शीट पे लपेटे गए हैं तो इनके बीच में डिस्प्लेसमेंट बहुत कम रहता है, मतलब उनकी पोजीशन एक दूसरे के ऊपर रहती है और उनका अरेंजमेंट भी ऐसा होता है। तो किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है उस, देखो बच्चों परपेंडिकुलर उसका ओरिएंटेशन है, थीटा 90 डिग्री इसमें, इसमें 0 डिग्री है, तो बच्चों रिलेटिव पोजीशन पे डिपेंड करता है और ओरिएंटेशन पे डिपेंड करता है। ध्यान रखेंगे करंट वगैरह कितना पास हुआ उस पर तो बेटा अलग फैक्टर्स डिपेंड करते हैं, उस पर हमारा म्यूचुअल इंडक्शन डिपेंड नहीं करता है। तो म्यूचुअल इंडक्शन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है? देखो बच्चे ज्योमेट्रिक शेप्स पे भी डिपेंड करता है, mu naught N one N two, जिसका फॉर्मूला पढ़ा होगा आपने म्यूचुअल इंडक्शन का, हमने इसके ऊपर डिस्कस भी कर रखे हैं बहुत सारे क्वेश्चंस, चैनल पे आप जाएंगे तो मिलेंगे। लेकिन बच्चे यहाँ पे ओरिएंटेशन वगैरह की बात कर रहा है तो यहाँ पे इसके हिसाब से क्वेश्चन का आंसर हो जाना चाहिए second, that is relative position and orientation, क्यों चार्जेस वो हमारे पार्टिकल्स रखे कैसे हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, that is question number 21। Question number 21 क्या कह रहा है बच्चों? Question number 21 is very clear and try to explain the thing कि बच्चे क्वेश्चन के हिसाब से the conducting square of loop L and resistance R moves in the uniform velocity. बच्चों इस बात पे गौर फरमाए, uniform velocity, uniform velocity perpendicular to the one, the magnetic field induction is constant. Okay, the space perpendicular to it in the plane exist in the anywhere in the current induced. बच्चों देखो बच्चे आपके दिमाग में आ रहा होगा ऐसा लूप मूव कर रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड जो इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होता है वो वीएलबी प्रोड्यूस होता है। बच्चों ये स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन होता है मोशनल ईएमएफ का। अब मोशनल ईएमएफ में आप क्या करते थे, मैं आपको याद दिला दूं कि ऐसी एक शीट लेते थे, उस पर एक हम ऐसा एक रिंग लेते थे और इस रिंग को आगे पीछे मूव कराते थे, जिससे क्या था इस वाले सरफेस का आप देख पाए ये वाला जिसको मैं येलो कलर कर रहा हूं, ये वाला एरिया चेंज होता था क्योंकि ये we velocity से ये जो पार्ट है इसका मूव करता था, इसलिए इंड्यूस्ड ईएमएफ वीएलबी होता था। मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा। लेकिन अगर आप इन फैराडे लॉ पे जाएं तो फैराडे लॉ के भाई साहब कहते हैं कि इंड्यूस्ड ईएमएफ जो प्रोड्यूस होगा सर्किट में E is equal to वो होगा minus d phi by d t के, मतलब हमारा फ्लक्स बदलना चाहिए। हाँ सर, और फ्लक्स की स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है sir? That is B A cos theta. Sir theta तो इसमें जीरो डिग्री होगा क्योंकि देखो जीरो होगा या वन एट्टी होगा, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है, एरिया वेक्टर्स का आउटवर्ड होगा, तो बी और ए के बीच में थीटा या तो जीरो डिग्री होगा, ये उधर से देखेंगे पीछे की तरफ से, या वन एट्टी होगा। मैं सारे एग्जाम मतलब सारे कंडीशंस को मैं एक साथ लेके चल रहा हूं कि आपको डाउट ना रहे।
या तो बी बदलना चाहिए। सर बी तो उसने बोल दिया कि बी कांस्टेंट है, क्वेश्चन में ही बोला है बी कांस्टेंट है। दूसरा बोला है एरिया, सर एरिया इसकी बदल ही नहीं रही है भैया, ना बी बदल रहा है, ना एरिया बदल रहा है, ना थीटा बदल रहा है, तो क्या फ्लक्स बदलेगा? नहीं सर। फ्लक्स नहीं बदलेगा तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या बदलेगा? नहीं सर। तो फिर induced EMF V L B by R clockwise anti clockwise का कोई लॉजिक ही नहीं रहा। वो टर्न वगैरह करते हैं तो टू वी एल बी आ जाता है, वो सारी बातें अलग हैं, वो सारी बातें हम डिस्कस कर चुके हैं और, और भी क्वेश्चंस करेंगे अभी तो हम डिस्कस करेंगे अच्छे अच्छे क्वेश्चन। लेकिन इसका दोस्तों फ्लक्स ही चेंज नहीं हो रहा है। हाँ सर, तो फ्लक्स जब चेंज ही नहीं हो रहा तो इंड्यूस्ड ईएमएफ ही नहीं चेंज होगा, और भाई अगर इंड्यूस्ड ईएमएफ चेंज नहीं होगा तो कोई फायदा नहीं है, यहाँ पे कोई लॉजिक ही नहीं बनता कि सर्किट में इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाएगा अगर फ्लक्स चेंज नहीं होगा तो। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, इसका आंसर हो जाएगा जीरो। चलेंगे क्वेश्चन नंबर, कह रहे हाँ सर जीरो वाले आंसर मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। बेटा कंसेप्ट को ध्यान दो ना कि जीरो पे। चलिए भैया क्वेश्चन नंबर है हमारा बाईस। बाईस क्या होता है? E is equal to minus D phi by D T. अच्छा बच्चों एक छोटी सी बात है, कभी-कभी शॉर्ट्स में मैं, जब, जब हमारे चैनल पे शॉर्ट्स आते हैं क्वेश्चंस के तो उसमें मैं कई चीज़ें तेजी में बताता हूँ, क्योंकि बेटा हमारे पास 59 सेकंड्स की लिमिटेशन होती है, तो वहाँ पे मैं ज़्यादा कंसेप्चुअली नहीं जा पाता हूँ। बट आप, आप लोग तो ऑब्वियसली चैनल पे आ चुके हैं, विजिट कर चुके हैं, तो आप लोग समझ रहे होंगे। यहाँ पे जब हम लोग, अ, फुल लेंथ वीडियो करते हैं तो उसमें प्रॉपरली ईच एंड एवरीथिंग आपको क्लियरली बताऊंगा, तो don't you worry about that thing. Next question है बच्चों, the magnetic flux link with the coil. भैया फाई की इक्वेशन दे रखी है, induced EMF T is equal to four पे पूछा है। हाँ सर अभी हमने पढ़ा था ई इज इक्वल टू होता है minus D phi by D T के। ई इज इक्वल टू क्या होता है? Minus D phi by D T, मतलब minus D by D T of phi. Phi होता है five T square plus three T plus sixteen. मित्रों जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये हो जाएगा minus ten T minus T. देखो इसको फाइव टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा? माइनस टेन टी हो जाएगा। अच्छा माइनस टेन टी का मतलब माइनस साइन आगे आ जाएगा ऑब्वियसली, ये वाला माइनस साइन है बच्चों, कंफ्यूज मत हो जाना सर ये माइनस कहाँ से आ गया। थ्री टी का डिफ्रेंशिएशन, सॉरी मैंने गलती से यहाँ पे थ्री लिखना था, मैं टी लिख दिया, सॉरी बच्चों। That will become minus T minus three. किस टाइम पे आपसे पूछ रहा है? टी इज इक्वल टू फोर पे, तो ten into four minus three, तो भैया हो गया चालीस माइनस तीन हो गया तैंतालीस volt, that is forty three volt. Option second will be accurately correct in this case. चलेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की तरफ। तेईस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर तेईस कह रहा है in the following graph representation variation of current with frequency AC containing pure capacitor. भैया प्योर कैपेसिटर है मतलब उसके अंदर जो बेटा कैपेसिटिव रिएक्टेंस होता है वो होता है one upon omega C, where omega is angular frequency. हम टू पाई एफ भी लिख सकते हैं, तो चलो कोई बात नहीं, one upon two pi F into C लिख देते हैं। सर करंट क्या हो जाएगा? करंट होता है वी बाई XC, yes V by XC. अगर V by XC को लिखेंगे तो one upon two pi F into C, one upon two pi F C तो हो जाएगा two pi F into C into V. सब कुछ कांस्टेंट है, क्वेश्चन फ्रीक्वेंसी से बोल रहा है, तो current is directly proportional to frequency. हाँ sir, current directly proportional to frequency मतलब इसमें हो जाएगा ऑप्शन 3। यस बच्चों, इस क्वेश्चन में हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा that will be third option will be accurately correct in this case. बच्चों इसमें ना कई बार क्या होता है, कई बार यहां तो करंट के साथ पूछा है, कई बार क्या होता है एक्सी और एफ का, अ, रिलेशन पूछ लेता है, तो एक्सी और एफ का रिलेशन जब भी आप ड्रॉ करोगे तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आएगा। तो इस तरह का पहले की तरह का कुछ ग्राफ बनेगा, लेकिन इसमें आंसर हमारा थर्ड हो जाएगा। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर चलेंगे, अ, 24 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24 क्या है? यस बच्चों, a volt of 20 volt is applied in the circuit containing resistance and coil of negligible resistance. The voltage across the resistance is 12 volt. The voltage across the coil. बच्चों देखो, जब भी वी आर, देखो बच्चों आपने फेजर डायग्राम ड्रॉ किया होगा, यहाँ पे हम आई लेते हैं, वी आर आपका होता है करंट के फेज में और वी एल उसको लीड करता है। नेट we क्या आता है? नेट we आता है under root V L square plus V R square. Yes, तो भैया हमें क्वेश्चन में क्या दिया है? हमें नेट वी ट्वेंटी दिया है, वी एल हमें चाहिए, वोल्टेज अक्रॉस कॉइल चाहिए। कॉइल का मतलब V L, we need to have the value of coil. Coil का मतलब हो गया इंडक्टर के अक्रॉस, एक्चुअली में पूछ रहा है वो। वी एल स्क्वायर और वी आर कितना दिया है सर? 12 दिया है। तो इसको सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा 400, बेटा इसका स्क्वायर कर रहे हैं हम दोनों तरफ, तो हो जाएगा 400 वी एल स्क्वायर 144। तो दोस्त V L is equal to कितना हो जाएगा? V L is equal to हो जाएगा एक चार सौ माइनस, अ, एक सौ चौवालीस। दोस्तों अगर 144 माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा? 256। V L square is equal to 256, तो V L is equal to root, root, root 256 मतलब तकरीबन 16। अब 16 क्या ऑप्शन है? हाँ सर, 16 इज द फर्स्ट ऑप्शन। तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। This is the last question of this lecture, that is question number 25। Yes, the instantaneous velocity of EMF and current, EMF भी दिया है और करंट भी दिया है। देन एलआर सर्किट होगा, आरसी होगा, एलसीआर होगा, एलसीआर और आरसी कुछ भी हो सकता है। देखो बेटा, अगर हम बात करें, ध्यान समझना, इसमें करंट लीड कर रहा है वोल्टेज को या ईएमएफ को, एक ही बात है, मतलब एक ही बात तो नहीं, लेकिन ठीक है, वो ईएमएफ को लीड कर रहा है, हम प्रॉपर लिख दे रहे हैं, ईएमएफ को लीड कर रहा है। हाँ सर, सही बात बोले आप। भैया अगर करंट लीड कर रहा है ईएमएफ को, करंट यहाँ है और ईएमएफ कहीं नीचे है, मान लीजिए ऐसा है, यहाँ पे है, ईएमएफ कहीं यहाँ है और करंट यहाँ है, इन दोनों के जो फेज डिफरेंस फाई है, करंट लीड कर रहा है। अब सर्किट में एक वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर होता है, वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर होता है, वोल्टेज अक्रॉस रेजिस्टर होता है। जैसा आप लोगों ने पढ़ रखा है वैसे ही मैं बताऊंगा, ज्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा। बच्चों हमें पता है कि ऐसा संभव है, it is a possibility like VL circuit में जीरो हो तो वीआर और वीआर और वीसी का रिजल्टेंट वी कहीं यहां आ जाए और करंट लीड कर रहा है फाई, तो बेटा ये आरसी सर्किट में संभव है, लेकिन आरएल सर्किट में संभव नहीं है। क्यों नहीं संभव है? क्योंकि वीएल यहां होगा, वीआर यहां होगा, आई यहां होगा, वीआर और बेटा रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस में करंट और वोल्टेज सेम फेज में होते हैं, तो कहीं नेट we यहां आएगा तो इसमें वोल्टेज लीड करेगा। तो अगर इंडक्टर, अगर केवल इंडक्टर एलआर सर्किट है तो उसमें जाहिर सी बात है वोल्टेज लीड करेगा करंट को। तो सर आरएल सर्किट तो पॉसिबल नहीं है, आरएल सर्किट नहीं है। सर एलसीआर सर्किट पक्की बात नहीं है, क्योंकि बेटा एलसीआर सर्किट में हो सकता है वीएल की वैल्यू ज्यादा हो और वीसी की वैल्यू कम हो, तो बेटा वीएल की वैल्यू ज्यादा होगी, वीसी की वैल्यू कम होगी, तो VL minus VC, obviously VL minus VC इधर आ जाएगा और वीआर इधर आ जाएगा तो भी वी इधर आएगा। तो 100% एलसीआर भी संभव नहीं है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि आरएल आरसी सर्किट तो सर पॉसिबल है, क्योंकि आर के क्रॉस इधर आ जाएगा, वीआर इधर आ जाएगा और वीसी इधर आ जाएगा, नेट इन दोनों का वी कहीं यहाँ आ जाएगा। फेजर डायग्राम आप लोगों ने पढ़ा होगा तो मैं उससे ही बता रहा हूँ। और एलसीआर सर्किट में ऐसा भी हो सकता है कि वीसी की वैल्यू ज्यादा हो वीएल से, yes of course it is possible. तो वीसी की वैल्यू वीएल से ज्यादा होगी बच्चों, तो it can be RC circuit और एलसीआर सर्किट। तो option fourth will be correct in this case. LCR circuit हो सकती है बट नेसेसरीली नहीं है, मैं इसलिए आंसर इसका गलत, मे भी होता तो सही था, तो ये भी गलत हो गया आपका। नेसेसरीली आरसी नहीं हो सकता क्योंकि बेटा एलसीआर में पॉसिबल है कि आ, हमारा कैपेसिटर के मतलब कैपेसिटिव डोमिनेटिंग सर्किट हो, तो उसमें बिल्कुल पॉसिबल है, आरसी सर्किट भी हो सकती है और एलसीआर सर्किट भी हो सकती है, इसलिए आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ। मोर इसका बेटा नेक्स्ट लेक्चर आपके नेक्स्ट नेक्स्ट सेक्शन बी अब हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। मैंने इसको प्रॉपरली समझाने की कोशिश की है बच्चों, कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, कुछ भी दिक्कत लग रही है तो कमेंट बॉक्स के रास्ते आपके लिए हमेशा खुले खुले हैं। कमेंट ज़रूर कीजिए, अच्छा लगा तो, बुरा लगा तो, दिक्कत लग रही है तो, चेंजेस कुछ भी रिक्वायर्ड हैं तो आप मुझे बताइए ज़रूर, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। Thank you दोस्तों, we will meet in the next lecture.